Hello everyone, welcome back to my YouTube channel ScienceByDeeba. देखिए, प्रीवियस वीडियो में हमने बात की थी water pollution क्या होता है, पॉल्यूटेंट्स कौन-कौन से होते हैं और water pollution कॉज कैसे होते हैं। आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे कि water pollution के इफेक्ट्स। ठीक है, water pollution तो हमें पता है कि हमारे लिए हार्मफुल है, पर कैसे, क्या इफेक्ट्स आते हैं इनका हमारे ऊपर या किसी और लिविंग ऑर्गेनिज्म पे, वो हम आज इस वीडियो में कवर करेंगे। ठीक है, तो देखो सबसे पहले हमें पता है water pollution बहुत हार्मफुल होता है। कैसे होता है चलो देखते हैं। पहला ही लिखा है पॉइंट डिसीज कॉजिंग। ठीक है, डिसीज कॉज करता है। जब हम पॉल्यूटेंट्स पढ़ रहे थे तो हमने एक कैटेगरी पढ़ी थी पॉल्यूटेंट्स की, वो क्या थी, बायोलॉजिकल पॉल्यूटेंट्स। उसमें बहुत सारा के लिविंग ऑर्गेनिज्म आए थे, जैसे आपके क्या, वायरस, प्रोटोजोन्स, बैक्टीरिया, फंगाई, हेलमिन्थ्स। ठीक है, ये हमने पढ़ा था वगैरह वगैरह। ठीक है, ये करते क्या है, ये वाटर में मिक्स होंगे और उन्हें पॉल्यूट करेंगे। ठीक है, देन पॉल्यूटेड वाटर को क्या करा जाता है, हम लोग कंज्यूम करते हैं। जब हम कंज्यूम करेंगे तो हमें तरह तरह के इन्फेक्शन और डिसीज होती है। सिमिलरली यहाँ पर हम एक मेजर इफेक्ट पढ़ेंगे जो कि है water pollution, यही कि ये डिसीज कॉज करते हैं। ठीक है, ना सिर्फ ह्यूमन बीइंग में बल्कि एनिमल्स में भी ये डिसीज कॉज करते हैं, क्योंकि वाटर एक बेसिक नेसेसिटी है सभी एनिमल्स की भी और सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म की भी। ठीक है, और हम जैसे ह्यूमन बीइंग की भी। ठीक है, ये एक बेसिक नेसेसिटी है। जो जो इस वाटर को पिएगा, अनहाइजीन वाटर को यानी पॉल्यूटेड वाटर को, तो उसको डिसीज कॉज करेगी ही करेगी। तो पॉल्यूटेड वाटर चाहे वो प्लांट्स को हम दें, चाहे हम खुद लें और चाहे एनिमल्स को दें, सब में ये डिसीज कॉज कर देगा। ठीक है, अब देखो लिखा क्या है, biological pollutants of water cause disease in human, ये पढ़ लिया। अब कौन कौन सी डिसीज है, typhoid, cholera, dysentery, jaundice and hepatitis. ठीक है, ये कुछ बेसिक एग्जाम्पल हैं जो कि वाटर बॉर्न डिसीज है, यानी कि पॉल्यूटेड वाटर के कंजप्शन से हमें कॉज होती है, राइट। इसलिए कहा जाता है कि ड्रिंकिंग वाटर हमेशा कैसा होना चाहिए, प्रॉपरली क्लीन होना चाहिए, ट्रीटेड वाटर होना चाहिए, इन सभी बायोलॉजिकल पॉल्यूटेंट से फ्री होना चाहिए। कौन से बायोलॉजिकल पॉल्यूटेंट से, जैसे ये आपका लिखा है bacteria, protozoans, bacteria, virus, fungi, helminths, ये सारे बायोलॉजिकल पॉल्यूटेंट से फ्री होना चाहिए। Now clear, क्योंकि जब ये पॉल्यूटेंट्स हमारी बॉडी में जाएंगे हमारी ओरल कैविटी के थ्रू, तो हमारे स्टमक में जाकर, इंटेस्टाइन में जाकर रहेंगे पैरासाइट की तरह।
क्या करेंगे, पैरासाइट की तरह काम करेंगे और धीरे धीरे इन्फेक्शन और डिसीज कॉज करेंगे। हम जब पढ़ रहे थे why do we fall ill वाला चैप्टर पढ़ रहे थे तो हमने देखा था उसमें एक लाइन पढ़ाई थी, prevention is always better than cure. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि पहले ही प्रिवेंशन ले लो, क्योर होने की जरूरत ही क्यों पड़े। कि इसे, इससे पहले कि ये बायोलॉजिकल पॉल्यूटेंट बॉडी के अंदर आए, डिसीज कॉज करें और हमें ट्रीटमेंट कराना पड़े, इससे पहले क्या करना चाहिए, हमें प्रिवेंशन ही कर लेना चाहिए। अब एनिमल की बात आती है तो वो बेचारे, अब उनको तो हम लोग ट्रीटेड वाटर नहीं देंगे ना, जैसा उनको वाटर मिलेगा वो उसको कंट्रोल कर ले, कंज्यूम कर लेंगे। तो हम एनिमल में तो कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन ह्यूमन में तो कंट्रोल कर सकते हैं ना। तो ड्रिंकिंग वाटर क्या करना चाहिए, हमेशा क्लीन वाटर पीना चाहिए। Now clear. तो water pollution का एक मेजर इफेक्ट क्या है, ये हेल्थ को हजार्ड पहुंचाता है, हजार्डियस होता है, डिसीज कॉज करता है तरह तरह की, डिसीज कॉज करता है तरह तरह की। जब डिसीज पढ़ रहे थे we observe कि बहुत सारी डिसीज ऐसी थी जब किसी पर्सन को हो जाती है तो वो इंसान हंड्रेड परसेंट रिकवरी नहीं कर पाता है, पॉसिबल नहीं होता है। तो वो पर्सन क्या होता है, अपनी ओरिजिनल लाइफ की तरफ बैक नहीं हो पाता। प्लस हम बोलते हैं ये कंटेजिनस भी होती है। तो ये सबको प्रिवेंट करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि ड्रिंक ट्रीटेड वाटर और क्लीन वाटर। Now clear. अब नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं second effect, that is removal of desirable substances from the water bodies. जब बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेंट्स आ जाते हैं पानी के अंदर, तो पानी के अंदर जो ऐसी चीज़ें हैं जो वहाँ की एक्वेटिक लाइफ को चाहिए होती है, यानी कि उनके लिए वो डिजायरेबल चीज़ें होती हैं, सब्सटेंसेस होते हैं, उनका रिमूवल हो, हो जाता है। क्योंकि वाटर की क्वांटिटी तो उतनी ही है, अब आप उसमें बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेंट डालोगे तो वो पॉल्यूटेंट क्या करते हैं, we know pollutant कैसे होते हैं, टॉक्सिक होते हैं। वो क्या करेंगे, वो वाटर की जो physical and biological and chemical qualities होती हैं उनको जाके अफेक्ट करेंगे, इन्फ्लुएंस करेंगे, जिसके कारण होता क्या है कि प्रॉपर्टीज चेंज होती है, क्वालिटीज चेंज चेंज हो रही है, तो वहां पर जो डिजायरेबल सब्सटेंसेस है उस पानी में वो रिमूव होते जा रहे हैं। कैसे कैसे रिमूव हो रहे हैं? With increase in amount of organic waste in water, bacteria multiply rapidly. देखो हमें पता है कि बैक्टीरिया की ग्रोथ के लिए उनको चाहिए क्या होता है, बहुत सारा ऑर्गेनिक मैटर। क्या चाहिए होता है, ऑर्गेनिक मैटर। जब वो ग्रो करेंगे, बैक्टीरिया मल्टीप्लाई करेंगे, then उनको चाहिए होगा बहुत सारा ऑक्सीजन। ऑक्सीजन पानी में तो बहुत सारा ऑक्सीजन होता है, तो वो क्या करेंगे, उनके लिए तो मस्त हो जाएगा ना कि बहुत सारा पॉल्यूटेंट है, इसमें पॉल्यूटेंट ऐड कर रहे हैं, तो आ, कौन सा पॉल्यूटेंट, ऑर्गेनिक मैटर, और आ, हम ही ऐड कर रहे हैं उसमें ऑर्गेनिक मैटर, ठीक है। बैक्टीरिया वहां पे प्रेजेंट है, उनको ऑर्गेनिक मैटर तो मिल ही रहा है, पानी में ऑक्सीजन भी मिल रहा है, सब चीजों को पका पकाया उनको मिल रहा है। बैक्टीरिया के लिए ग्रो करने के लिए चाहिए क्या था, ऑक्सीजन चाहिए था, ऑर्गेनिक मैटर चाहिए था, एंड then वो मल्टीप्लाई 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 होते जाएंगे, तो उसमें ऑर्गेनिक मैटर मिल गया उनको पॉल्यूटेंट के फॉर्म में, और ऑक्सीजन तो मिल ही रहा है वाटर के अंदर, तो वो उससे क्या करेंगे, मस्त ग्रो करते जाएंगे, मल्टीप्लाई करते जाएंगे। इससे क्या होगा, अब वो बैक्टीरिया कंपीट कर रहे होंगे, किससे कंपीट करेंगे, वहां की एक्वेटिक लाइफ के साथ। किसके लिए, ऑक्सीजन के लिए, क्योंकि वाटर में तो ऑक्सीजन है ना, तो ऑक्सीजन या तो तुम लो या तो हम लो। अब जब ज्यादा है तो दोनों ले रहे थे, लेकिन अब तो वो कंपटीशन का टाइम आ गया। जो एक्वेटिक लाइफ को भी ऑक्सीजन चाहिए, बैक्टीरिया को भी ऑक्सीजन चाहिए, तो बैक्टीरिया का क्या है कि नंबर ग्रो होता जा रहा है, ऑक्सीजन वो ज्यादा कंज्यूम करते जा रहे हैं, और वहां की एक्वेटिक लाइफ के लिए अनफॉर्चुनेटली ऑक्सीजन की कमी होती जा रही है। Then without oxygen aquatic life कैसे सर्वाइव करेगी, तो वो ऑब्वियस सी बात है वो डेथ की तरफ जाएगी, उस डेथ होने लगेगी, वो सफर करने लगेगी, क्योंकि बेसिक नेसेसिटी होती है ये एक्वेटिक लाइफ है, इनकी क्या बेसिक नेसेसिटी है, एक तो इनका वाटर, दूसरा इनका ऑक्सीजन। अब ऑक्सीजन ही आप उनसे छीन लोगे तो अब उनके लिए बचा क्या, तो उनके लिए तो ये जो है बहुत रिस्की हो गया ना, वो तो डेथ की तरफ जाएंगे। तो bacteria use up the available oxygen, lack of oxygen kill the fish and other aquatic animal. समझ में आया इसमें क्या ओवरऑल बताया कि जो है <clears throat> बैक्टीरिया क्या करता है, वो मल्टीप्लाई करता है। उसको मल्टीप्लाई करने के लिए, ग्रो करने के लिए चाहिए क्या होता है, ऑर्गेनिक मैटर, और क्या चाहिए होता है, उसको चाहिए होता है ऑक्सीजन। तो वाटर के अंदर ऑक्सीजन मिल रहा है, ऑर्गेनिक मैटर हम उनको दे रहे हैं। अब वो दोनों ऐड कर मिक्स हो जाएंगे, बैक्टीरिया के लिए तो मस्त हो गया, उसने क्या करा, मल्टीप्लाई ग्रो मल्टीप्लाई ग्रो करता गया, ऑक्सीजन लेता गया। अब वहां पे जो ऑलरेडी रह रहे थे एक्वेटिक लाइफ, अब वो ऑक्सीजन के लिए वो भी लड़ने लगे और बैक्टीरिया भी लड़ने लगा। बैक्टीरिया की तादाद थी ज्यादा तो बैक्टीरिया गया जीत, अब उसने वहां पे पूरा कब्जा कर लिया। अब एक्वेटिक लाइफ के लिए ऑक्सीजन की कमी होगी तो क्या करेंगे, बेचारे मरेंगे ही। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब नेक्स्ट हम लोग पॉइंट पढ़ते हैं, that is effects of thermal pollution. Thermal effect बहुत ज्यादा होता है। प्रीवियस वीडियो में हमने बात की थी कि जो एक्वेटिक लाइफ होती है वो बहुत ज्यादा इवॉल्व नहीं होती है, ठीक है, एडवांस नहीं होती है, जिसके कारण बहुत ज्यादा जो वेरिएशन होता है टेम्परेचर में उसको टॉलरेट नहीं कर पाएगी। थर्मल pollution क्या हो रहा था उसमें, उसमें फैक्ट्रीज, इंडस्ट्रीज या थर्मल पावर प्लांट से जो वेस्ट निकल रहा था, जो उस वाटर रिजर्वायर में जाकर डिस्कार्ड हो रहा था, डिस्पोज हो रहा था, उसका टेम्परेचर था बहुत ज्यादा। जब गर्म वेस्ट वाटर के अंदर आएगा तो वाटर का टेम्परेचर भी बढ़ रहा है। ये हमने प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था। देखो जब टेम्परेचर इंक्रीज होगा, अब वो जो है वाटर में जाएगा तो वाटर का टेम्परेचर भी इंक्रीज होगा, उससे क्या होगा, एक्वेटिक लाइफ सफर करेगी, वो वैसे टेम्परेचर में नहीं रहती है, तो उसके लिए तो ये गड़बड़ सी बात हो गई ना। चलो कुछ ऐसे लिविंग ऑर्गेनिज्म है, एक्वेटिक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, जिसने बोला चलो ठीक है हम एक लिमिटेड हाई टेम्परेचर तक टॉलरेट कर पाएंगे, लेकिन क्या होता है कि उनकी ब्रीडिंग अफेक्ट हो जाएगी, क्योंकि उनके जो एग्स होते हैं, लार्वा होते हैं, वो इतने ज़्यादा टेम्परेचर, इतने ज़्यादा हाई टेम्परेचर को टॉलरेट नहीं कर पाएंगे। वो बड़े इंसान तो एडजस्ट कर लेते हैं, जो बड़े लिविंग ऑर्गेनिज्म थे उन्होंने एडजस्ट कर लिया, लेकिन अब उनके जो बेबी लाइक उनके लार्वा, उनके एग्स हैं, वो नहीं एडजस्ट कर पाएंगे। तो क्या होगा, जो उनकी पॉपुलेशन होती है वो इंक्रीज नहीं हो पाएगी।
जब इंक्रीज नहीं हो पाएगी तो एक पर्टिकुलर टाइम आएगा कि एक पर्टिकुलर स्पीशीज जो है ना एक्सटिंक्शन की तरफ जाने लगेगी, खत्म होने लगेगी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम डायनासोर को लें तो डायनासोर भी तो धीरे धीरे विलुप्त हो गए, अब कहाँ दिखते हैं। तो ऐसे ही इसमें एक्वेटिक लाइफ में भी जब उनकी ब्रीडिंग नहीं होगी तो धीरे धीरे वो भी एक्सटिंक्शन की तरफ चले आएंगे, विलुप्त हो जाएंगे। तो एक बार हम इसको रीड आउट कर लेते हैं। All aquatic organism use certain temperature in water. वही बताया है कि जितने भी एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म होती है उनका एक मॉडरेट टेम्परेचर होता है जिसमें ही वो सर्वाइव करते हैं। Any marked change in this temperature is dangerous for them. कुछ भी अगर उनके टेम्परेचर में ऊपर नीचे होता है तो उनके लिए डेंजरस होता है, ठीक है। चलो बड़े ने तो एडजस्ट कर लिया, एडल्ट ने। अब बात आती है ब्रीडिंग की। ब्रीडिंग अफेक्ट हो गई, जैसे कि एग एंड लार्वा जो है उनके एनिमल के, ये क्या करेंगे, ये उस टेम्परेचर चेंज को बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। चलो मैंने कहा एग ने एग से लार्वा भी निकल गया, एग से लार्वा भी बन गया। अब लार्वा से जो बेबी बनने की सिचुएशन थी वहां तक ये पहुंच ही नहीं पाएंगे, क्योंकि इतनी बुरी तरह से वो गर्म टेम्परेचर उनको अफेक्ट कर देगा, ठीक है। नाउ इतनी बात क्लियर हो गई। आज मैंने इस वीडियो में आपको इफेक्ट ऑफ water pollution पढ़ाया था। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ाएंगे कॉज ऑफ water pollution. अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलना and don't forget to hit bell icon so that अगर जब भी मैं कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो डालती हूँ तो आप तक टाइमली नोटिफिकेशन आता रहे। Thank you so much and keep support me.